दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने देखा था कि IFPMS pension portal के ऊपर किस तरीके से आप नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस तरीके से लॉगिन करेंगे और किस तरीके से अपना जीवन प्रमाण पत्र अपलोड करेंगे। ये सारी प्रक्रिया आपने पिछले वीडियो में देखी थी। यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पे लिंक दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। लॉगिन के केस में कुछ पेंशनर के ये समस्या आई थी कि उनके मोबाइल नंबर मिसमैच की दिक्कत आ रही है या उनकी प्रोफाइल अपडेट नहीं हो पाती है। तो उसके लिए हमने ये अगला वीडियो तैयार किया जिसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से आप अपनी पर्सनल डिटेल अपडेशन कर सकते हैं और जो मोबाइल मिसमैच है उस समस्या का किस तरीके से समाधान कर सकते हैं। साथ ही हमने इसमें जो पर्सनल डिटेल है, PAN number, Aadhaar number, email, mobile, ये सभी अपडेट करने की प्रक्रिया भी बताई गई है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel M B help desk में। तो आप सभी से सबसे पहले ये रिक्वेस्ट है कि आपने यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेवें और बेल बटन को भी प्रेस कर देवें ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हमें अपने मोबाइल या कंप्यूटर में ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें IFPMS search करना है। IFPMS search करने के बाद हमें ये दिख रहा है pensioner dot raj dot N I C dot in पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद सामने जो पॉपअप आ रहा है उसे बंद कर देना है। फिर राइट साइड में हमें जो दिख रहा है e pensioner, e pension, pensioner login, pre 2016 pension, तो हमें यहाँ पेंशनर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। पेंशनर लॉगिन पर क्लिक करने के बाद हमें पेंशनर लॉगिन दिख रहा है सामने। सबसे पहले क्या डालना है, पीपीओ नंबर। पीपीओ नंबर भरने के बाद हमें अकाउंट के लास्ट चार डिजिट डालने हैं। अकाउंट के लास्ट चार डिजिट डालने के बाद इंटर ऑफ सम डिजिट पंद्रह माइनस तीन मतलब बारह। फिर हमें लॉगिन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने स्क्रीन पर दिख रहा है pensioner, pension slip, update basic detail, form सोलह। तो हमें सबसे पहले अपडेट बेसिक डिटेल पर जाना है। इसमें पेंशनर का नाम, बैंक का नाम, ब्रांच का नाम आदि देख लें हैं। तो हमें इसके नीचे दिख रहा है mobile, Aadhaar number, PAN number, email, ये सब भरने हैं। तो हमें सबसे पहले मोबाइल नंबर डालते हैं। मोबाइल नंबर डालने के बाद आधार नंबर और आधार नंबर के बाद में हमें पैन नंबर डालने हैं। जैसे मैंने पैन नंबर फिल कर दिए। पैन नंबर के बाद में ईमेल आईडी डालनी है। फिर हमें नीचे जो अपडेट का ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना है। अपडेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने स्क्रीन पर शो हो रहा है are you sure to update details, yes और नो। तो हमें येस पर क्लिक करना है। येस पर क्लिक करने के बाद इसमें शो हो रहा है डिटेल सक्सेसफुली अपडेटेड, यानी कि मेरे केस में update basic detail successfully update हो गई है। फिर हमें लॉग आउट पर क्लिक करके इसको लॉग आउट कर देना है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। धन्यवाद।